हेलो फ्रेंड्स, मेरा नाम है विजय और आज की वीडियो में हम लोग बात करेंगे Django ऐप्स की। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। Django ऐप हमारा एक सब कंपोनेंट होता है सिंगल Django प्रोजेक्ट का। आप एक Django के प्रोजेक्ट में मल्टीपल ऐप्स को रख सकते हैं। लेट अस सपोज कीजिए आप एक सोशल नेटवर्किंग वेबसाइट बना रहे हैं जिसमें आप मैसेजिंग ऐप, फ़ोटो ऐप और वीडियो ऐप बना रहे हैं। तो मैसेजिंग ऐप के लिए अलग फंक्शनैलिटी काम करेगी, फ़ोटो के लिए अलग और वीडियोस के लिए अलग। तो इसमें रिकमेंड किया जाता है कि आप मैसेजिंग ऐप के लिए एक अलग सेक्शन बनाएं, फ़ोटो ऐप के लिए एक अलग सेक्शन बनाएं और वीडियो ऐप के लिए एक अलग सेक्शन बनाएं। कई बार Django के प्रोजेक्ट्स में हम लोग सिर्फ एक ही ऐप से, एक ही सेक्शन से काम चला लेते हैं और उसी से सारा काम हो जाता है। लेकिन आपको ये रिकमेंड किया जाता है कि अगर आपका प्रोजेक्ट काफ़ी बड़ा है, जो कि आप रियल लाइफ प्रोजेक्ट में जब काम करेंगे वहाँ पर आपको करना पड़ेगा, तो वहाँ पर आपको अलग-अलग ऐप्स में अपनी फंक्शनैलिटी को डिवाइड करना पड़ेगा। जैसे मैंने आपको एग्जांपल दिया, जैसे आप इस सोशल नेटवर्किंग वेबसाइट बना रहे हैं तो उसमें मैसेजिंग ऐप के लिए अलग सेक्शन होगा, फ़ोटो ऐप के लिए अलग सेक्शन होगा और वीडियो ऐप के लिए अलग सेक्शन होगा। लेकिन यहाँ पर जो भी हम कोर्स करवा रहे हैं इसमें आपका एक सिंगल ही ऐप है जिसको हम यूआरएल से कनेक्ट करवाएंगे। तो सबसे पहले हम लोग यहाँ पर प्रोजेक्ट को क्रिएट करेंगे। तो यहाँ पर आ जाएंगे Django फाइल्स में, फिर टर्मिनल, और यहाँ पर न्यू टर्मिनल पे आएंगे अपने। ठीक है, मैं यहाँ पर Django फाइल्स के अंदर हूँ और यहाँ पर मैं सबसे पहले तो आऊँगा माई साइट के अंदर, माई अंडरस्कोर साइट। ठीक है, माई साइट के अंदर मुझे अपना प्रोजेक्ट बनाना है, मुझे अपनी ऐप क्रिएट करनी है। तो यहाँ पर लिखूँगा Python, फिर लिखूँगा मैनेज डॉट पी वाई, फिर लिखूँगा start app my underscore app. ठीक है, ये मैं इसको नेम दे रहा हूँ, Python manage dot P Y start app और माई ऐप इसका नेम है। ठीक है, इसे मैं रन करूँगा। अगर आप यहाँ Django की फाइल्स खोलेंगे तो यहाँ पर माई साइट्स के अंदर, ठीक है, माई साइट के अंदर माई ऐप नेम का फोल्डर आपको मिलेगा, जिसके अंदर init file, admin, apps, module, test, views वाली आपको फाइल्स मिलेंगे। तो यहाँ पर देखिए दो तरीके से आप अपनी ऐप को अपने प्रोजेक्ट के साथ कनेक्ट कर सकते हैं। यहाँ पर Django की फाइल है, इसके अंदर हमारा एक प्रोजेक्ट है माई साइट नेम से। ठीक है, उसकी खुद की अपनी सेटिंग्स हैं, यूआरएल हैं और एडमिन की फाइल्स हैं। अब हम दो तरीके से अपनी जो ऐप को इससे कनेक्ट कर सकते हैं। पहला तरीका तो ये है जो कि आप फोटो में देख रहे होंगे कि हम डायरेक्ट जो व्यू है हमारा ऐप का उसको साइट की यूआरएल से कनेक्ट कर दें। और सेकंड तरीका ये है कि आप जो ऐप है उसकी खुद का यूआरएल वाली फाइल बनाएं, फिर उस यूआरएल फाइल को साइट वाली यूआरएल से कनेक्ट करें। तो हम दूसरी अप्रोच को अपनाने वाले हैं।
ठीक है, क्योंकि वही बेटर रहती है। वैसे पहली जो अप्रोच है वो गलत भी नहीं है, लेकिन जो बेटर अप्रोच है वो सेकंड वाली है कि आप एक हर एक ऐप के साथ अपना यूआरएल बनाते हुए चलें, फिर उस यूआरएल को साइट के यूआरएल से कनेक्ट कर दें। तो सबसे पहले यहाँ पर हमें एक व्यू क्रिएट करना है। तो सबसे पहले हम आएंगे अपनी माई ऐप के अंदर जो व्यू डॉट पी वाई फाइल है यहाँ पर आ जाएंगे, अपने टर्मिनल कर देंगे अभी क्लोज। यहाँ पर लिखा हुआ देखिए क्रिएट अ व्यू हेयर। सबसे पहले मैं इंपोर्ट करूँगा फ्रॉम, और अभी हम क्या कर रहे हैं, एक व्यू क्रिएट कर रहे हैं और उसे आउटपुट में शो करवा रहे हैं। फिर हम नेक्स्ट वीडियो से आपको यू आर एल views के बारे में डिटेल में नॉलेज देंगे, हर एक जो कोड लिख रहे हैं वो क्यों लिख रहे हैं ये बताएंगे, ठीक है। अभी हम एक ऐप बना के उसे कनेक्ट करवा के आपको आउटपुट दिखवा रहे हैं। तो यहाँ पर from Django H T T P import करना है मुझे एच टी टी पी रिस्पॉन्स, ठीक है। फिर यहाँ पर सबसे पहले मैं एक फंक्शन बनाऊंगा इंडेक्स नेम से, और यहाँ पर इसके अंदर एक पैरामीटर पास कराऊंगा रिक्वेस्ट। और ये एक्चुअली में आप इसको समझ लीजिए कि हम एक आउटपुट दिखा रहे हैं अपने वेब पेज पे। तो यहाँ पर लिखेंगे एच टी टी पी रिस्पॉन्स, और जो रिस्पॉन्स में मैसेज दिखवाना है वो मैं यहाँ पर दिखाऊंगा hello friends welcome to CS Geeks, ठीक है। ये हमारा एक नॉर्मल सा रिस्पॉन्स हो गया। अब यहाँ पर एक नई फाइल क्रिएट कर लेंगे हम, न्यू फाइल, जिसको मैं नेम दूंगा U R Ls dot P Y, ठीक है। ये हमारी माई ऐप के अंदर है, जैसा आप देख रहे होंगे my site my app U R L dot P Y. यहाँ से सबसे पहले लिखूंगा फ्रॉम Django, ठीक है, dot U R Ls import path, क्योंकि मुझे पाथ देना है यहाँ पर, तो पाथ को इंपोर्ट कर रहा हूँ। और सेकंड फ्रॉम डॉट, क्योंकि हम उसी डायरेक्टरी में जिस डायरेक्टरी में हमारी views हैं, तो यहाँ से हम इंपोर्ट करवा रहे हैं डॉट इंपोर्ट, और इंपोर्ट किसको करा रहे हैं, views को, ठीक है। views की सारे जो उसमें फंक्शन बनाएंगे हम उसको इंपोर्ट ही करवा ले रहे हैं। आप इंडेक्स को भी डायरेक्ट इंपोर्ट करवा सकते हैं, लेकिन मैं इसको डायरेक्ट वैसे ही इंपोर्ट करा रहा हूँ, पूरी फाइल ही को इंपोर्ट करवा रहा ले रहा हूँ। तो यहाँ पर लिखूंगा सबसे पहले मैं यूआरएल का पाथ देना है, तो यहाँ पर लिखूंगा यूआरएल पैटर्न्स, और यहाँ पर आप इसे लिस्ट की तरफ पाथ प्रोवाइड करा सकते हैं, मल्टीपल पाथ यहाँ प्रोवाइड करा सकते हैं आप। तो यहाँ लिखूंगा सबसे पहले पाथ, फिर यहाँ पर सिंगल कोटेशंस कॉमा, फिर लिखूंगा views डॉट, और यहाँ पर किसका व्यू लेना है, इंडेक्स का व्यू लेना है, और इसका नेम मैं दूंगा यहाँ पर इंडेक्स, ठीक है, क्योंकि नेम कॉलिंग के टाइम पे आपका काम आता है, तो यहाँ पर लिखेंगे इंडेक्स। इसको सेव कर लेंगे और views वाली जो हमारी फाइल है उसको भी आप सेव कर लेंगे, वरना एरर जनरेट हो सकता है। अब देखिए यहाँ पर मैंने आपको बताया था कि हम लोग क्या करेंगे, जो ऐप का यूआरएल होगा उसको साइट के यूआरएल से कनेक्ट करेंगे। तो अब मैं आ जाऊंगा माई साइट है जो इसके यूआरएल्स में। तो यहाँ पर आप पहले से कुछ इन्फॉर्मेशन आपको मिल रही है। देखिए फंक्शन व्यू, ठीक है, इसका यूआरएल इंपोर्ट करना है तो आपको किस तरह से करना है वो यहाँ पर दिया है, इंस्ट्रक्शन यहाँ पर मिलेंगे आपको। उसके बाद क्लास बेस्ड व्यू की बात करेंगे हम बाद में। फिर अब हम बात करेंगे इंक्लूडिंग अनदर यूआरएल कॉन्फ़िगरेशन, क्योंकि हमारी जो दूसरी फाइल है यूआरएल की उसको कैसे इस वाले यूआरएल वाली फाइल से कनेक्ट करना, उसके लिए यहाँ पर देखिए इंस्ट्रक्शन दिए हुए हैं, इसको आप फॉलो कर सकते हैं। तो यहाँ पर देखिए सबसे पहले तो यहाँ पर इंपोर्ट कर लेता हूँ पाथ के साथ इंक्लूड को। उसके बाद यूआरएल patterns में आ जाएंगे और यहाँ पर अब मुझे किसका पाथ देना है, जो हमने भी व्यू बनाया, ठीक है, उसका पाथ देना है। तो यहाँ पर लिखूंगा पाथ, ठीक है, और फिर यहाँ पर किस चीज़ का पाथ देना, माई अंडरस्कोर ऐप का पाथ देना है। फिर नेक्स्ट कॉमा लगाएंगे, फिर यहाँ पर इंक्लूड, और इंक्लूड किसे करना है मुझे, जो माई ऐप है उसके यू आर एल्स को, ठीक है। और इन कोड के बारे में हम डिटेल में और डिटेल में बात करेंगे कि नेक्स्ट वीडियो से, जब मैं आपको और ज़्यादा यू आर एल और views के बारे में डिटेल में बताऊंगा। यहाँ पर कॉमा लगाना मत भूलिएगा क्योंकि हमारी लिस्ट है। यहाँ पर इसको सेव कर लेंगे। हम जाते हैं अपने टर्मिनल पे, अपने सर्वर को रन करते हैं। यहाँ पर माई साइट के अंदर आ जाऊँगा मैं, यहाँ लिखूँगा Python manage dot P Y और यहाँ लिखूँगा रन सर्वर। यहाँ पर सर्वर रन हो गया हमारा। हम इसको कंट्रोल और क्लिक करेंगे और यहाँ पर देखिए पेज नॉट फाउंड लिखा हुआ है, क्योंकि यहाँ पर जो हमने व्यू बनाया है वो माई ऐप में है, ठीक है। तो यहाँ लिखेंगे स्लैश माई अंडरस्कोर ऐप। तो यहाँ पर देखिए लिखा हुआ आ रहा है hello friends welcome to CS Geeks. तो यहाँ पर हमने ये सीखा कि कैसे आप अपने ऐप के व्यू को साइट के यूआरएल से कनेक्ट करते हैं। नेक्स्ट वीडियो में हम लोग बात करेंगे यूआरएल्स की, views की। आज के लिए इतना ही। अगर आपको हमारी वीडियो पसंद आई तो हमारी वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। आप हमें फेसबुक, इंस्टाग्राम, टेलीग्राम तीनों जगह फॉलो कर सकते हैं। लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। और हमारी प्लेलिस्ट को जरूर चेक कीजिए फ्रेंड्स, क्योंकि वहाँ पर हमने डिफरेंट डिफरेंट फ्रेमवर्क्स और प्रोग्रामिंग लैंग्वेज पर वीडियो बना रखी है, जिसे देख के आप अपनी नॉलेज को बहुत ज़्यादा इंक्रीज कर सकते हैं। Thank you watching, good bye, take care.